सबी पत्रकार बंधुओं को नमस्कार आज पूरा देश स्तब्द है अनंतनाग की घटना से पूरा देश दुखी है हमारी सेना और पुलिस के तीन अधिकारी आतंकवादियों से लड़ते हुए शहीद हो गए सेना के दो जवान आतंकवादियों का मुकाबला करते हुए शहीद हो गए और इतना ही नहीं आर्मी डॉग सेना का वो जावाज जानवर केंड उसने भी आतंकवादियों का मुकाबला किया उसने भी बोली खाई उसने भी अपनी जान दी अपने हैंडलर को बचाने के लिए अपनी जान दी देश की सेना के करनल मनप्रीश सिंग जी जो पंजाब की धर्ती से आते हैं उन्होंने अपनी शहादर दी मेजर आशीस जो तीन बहनों के अकेले भाई थे हर्याना की धर्ती से आते हैं उन्होंने अपनी शहादर दी दीएसपी हमायु भट जिनके पिता जम्मु कस्मीर की पुलिस में आई जी थे हमायु भट जो अपने पीछे अपने पिता अपने परिवार अपनी पत्नी और अपने दो महिने के बच्चे को छोड़के गए पूरा देश उनके सर्वोच बलिदान को नमन करता है राइफलमैन रभी कुमार और कर्नल मनप्रीश सिंग जी को सेना मेडल से सम्मानित किया गया था मेजर आसीज जी को अभी पंदरा अगस्त में भारत की महामहिम रास्टपती द्रोपदी मुर्मूजी ने सम्मानित किया था उनकी बहादुरी के लिए सम्मानित किया था और इन अधिकारियों के जिंदगी में इनकी बहादुरी से जुड़े हुए किसे हैं कैसे इन्होंने आतनकवादियों का मुकाबला किया कब कब किया लेकिन जहां एक तरफ पूरे देश को अपने इन महान वीर सपूते को उपर गर्व है वहीं दूसरी तरफ भारत के प्रधानमंति नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार के उपर धिकार है कि जिस तरीके से कल जब हमारे शहीदों का जनाजा उठ रहा था प्रधानमंति नरेंद्र मोदी जस्न मना रहे थे जब हमारे शहीदों का जनाजा उठ रहा था सेना उनको सलामी दे रही थी एक पिता नम आखों से अपने बेटे को स्रद्धांजली दे रहा था लोग चीख रहे थे, मातम मना रहे थे उस वक्त मोदी मोदी के नारे लगा कर G20 का जस्ट मनाया जा रहा था ये भारत के प्रधान मंत्री की संवेदन हिंता की पराखास चाहे भारत के प्रधान मंत्री जो किसी ब्राजील के फुटबॉलर को चोटाने पर ट्वीट कर लेते हैं भारत के प्रधान मंत्री जो दुनिया की तमाम घटनाओं पर अपनी संवेदना जाहिए करते हैं अफसोस की बात है कीतना समय बीद गया आप जस्क मनाने में वेस्ट थे जुलूस निकाले में वेस्ट थे मोधी मोधी के नारे लगवाने में वेस्ट थे लेकिन अपने सेना के अधिकारियों के प्रति आप संवेदना का ट्वीट करने के लिए दो मिनट की फुरसत नहीं पाते है यह किस प्रकार के संबेद शीलता है आपकी कैसे आप अपने आपको भारत मा का लाल कहते हैं कैसे रास्ट की सुरक्षा के साथ इतना खिर्वार कर सकते हैं आपने दावा किया था इस देश में आतनकवादियों का खात्मा होगा आपने दावा किया था कि जम्मू कस्मीर में आतिमपात को आप शमाप्त करेंगे कभी पुल्वामा में हमारे 40 जवान शहीद हो जाते हैं कभी 4 अगस्त को हमारे जवानों के तिंद पे हमला होता है हमारे जवान शहीद हो जाते हैं कभी कर्नल मनप्रीज सिंग, मेजर नासीस, डी एसपी हमाई भर्ट और हमारे सेना के दो जवान और आर्मी का वो बहादू डॉप वो भी देश की रख्षा के लिए सहीद हो जाता है एक आर्मी के डॉप को देश की रख्षा के चिंता है, लेकिन भारत के सर्वो चुपक पर बैठे हुए भारत के प्रधान मंत्री को अपने जवानों के प्रति सम्वेदन शीदता नहीं है बहुत अफसोस की बात है, पीडा की बात है, दुख की बात है, हम सब के लिए बहुची शर्म की बात है कि देश के प्रधान मंत्री आखिर क्यों ऐसी घटनाओं पर जस्न मना रहे होते हैं, पुलवामा में हमारे जवान शहीद होते हैं, उत्राखंड में, शूटिंग में बेस्त हैं हमारे देश के प्रधान मंत्री, घंटो बाद उनको हो साया कि नहीं हमको डिस्कवरी की सूटिंग से निकलना चाहिए, करोना की महामारी में लाखों लोग देश के अंदर मर रहे होते हैं, समसान धाट में लासे बिची होती हैं, गंगा की धाटों पर लोगों क अंतिम संसकार करने की जगा नसीब नहीं होती है, ऐसे समय में भारत के प्रधान मंत्री बंगाल के चुनाओं में वेस्ट होते हैं, और जब आतनकवादी हमला हो रहा है, और आतनकवादी हमला कोई एक दिन से नहीं, पिछले तीन दिन से यह हमला हो रहा था, तीन दिन से म पुलिस के अधिकारी शहीद होते हैं, पुलिस के अधिकारी शहीद होते हैं, जब हमारे सहीदों का जराजा उठा है आप जस्ट मना रहा है, जुलूस निकाल रहा है तब इस देश के लोगों को सोच रहा होगा कि ऐसी संवेदन हीन सरकार जो रास्टी ये सुरक्षा के साथ तो खिलवाल करी रही है हमारे शहीदों की शहारत को भी स्विकार करने को तयार नहीं उसके प्रती अपनी शद्धान्जली और संवेदन व्यक्त करने के लिए है डिली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरिवाल जी पंजाब के मुख्यमंत्री भगमान्पमान जी जैसे ही केजरिवालसाहब की सरकार बनी दिल्ली के अंदर उन्होंने हमारे शहीदों के लिए उनके परिवारों के लिए योजना बनाई क्योंकि उन्होंने तो देश के लिए कुर्वानी दी है अब हमारी जिम्मेदारी हैं उनके लिए क्या कर सकते हैं पंजाब के मुख्य मंत्री ने योजना बनाई क्या हमारे देश की सरकार को क्या हमारे पुर्णान मंत्री जी को उनके परिवारों की उनसे जुड़े हुए लोगों की चिंता नहीं होती क्या इतना भी वक्त आपको नहीं मिला सोचने का विचार करने का कि अले यह जुलूस तीन दिन के लिए अस्थागित कर दें, दो दिन के लिए अस्थागित कर दें, मैं मोधी सरकार से ये मांग करता हूं कि उन परिवारों को कध्यान रखिये और जो अधिक्तम उनकी आप मदद कर सकते हैं, आर्थिक रूप से, नौकरी दे के, जमीन दे के जिस तरीके से भी उन परिवारों के आप मदद कर सकते हैं, मदद के लिए आगे आएए, और जिन आतंकवादियों ने हमारे वीव सकूतों की जान ली है, उसका मुहतोर जवाब दीजिए, पता ये चल रहा है, कि ये लसकरे तयबा से चुड़ा हुआ कोई ग्रूप है, ज विश्तार हो रहा है, कोई छुपा नहीं है, पडोसी देशाप का पाकिस्तान, वो भारत के अंदर आतंकवाद के बीज बोता रहता है, और मौका लगने पर वो ऐसी आतंकवादी घटनाओं को अन्जाम देता है, पाकिस्तान पोशित, पाकिस्तान के द्वारा प्रायोजि या आतंकी घटना और हिंसा का भारत के प्रधान मंत्री को मुझतोर जवाब देना चाहिए, और अगर सरकार इस पर करवाई नहीं करती है, तो विशेश सत्रसदन का सुरू होने वाला है, आम आदमी पार्टी इस मुद्दे को भारत की सांसद में उठाएगी, हमारे जो ब इस विशेश को देश के सर्वोच सदन में उठाएगे, आपका कोई प्रस नहीं आप पूछ सकते हैं. शहीदों के प्रती, नमन, उनको अपनी संवेदना विक्त करने का और भारत की सरकार को, देश के प्रधान मंतरी को इस घटना का मूतोर जवाब कैसे देना है, इसके बारे में सरकार को आके, सामने आके बोलना चाहिए और देश को बताना चाहिए, देश को विश्वास में प्रधान मंतरी आज मजब परदेश में है, परियोजनाओ का उज़ाटन कर रहे है, वहाँ उन्होंने जम्मु कश्मी के मुझ्य पता नहीं बोला, लेकिन सनातन पे इंडिया गडवन्दन को जियरा है, सीरे तोड़ पर ये कह रहे हैं कि सनातन को खत्म करने का लक्षा है और हर सनातनी को साथ ग्रेंगी ज़रोचे है, देखें भारत के प्रधान मंतरी 24 घंटे सिर्फ चुनाओं में और नफरत फैलाने में वैस्त रहते हैं, मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि देश के प्रधान मंतरी को देश की भी चिंता करनी चाहिए और सनातन धर्म और हिंदू धर्म के बारे में उन्होंने स्वयम क्या बोला है, तीस सेकंड में आपको जरूर सुनाना चाहता हूँ यह भारत के प्रधान मंतरी कह रहे हैं तो प्रधान मंतरी अपनी सुवधा के हिसाब से बोलेंगे, वो खुद कभी कहेंगे हिंदू धर्म नहीं है, कभी कहेंगे हिंदू धर्म है सनातन धर्म पर किसी को भी टिपड़ी करने का आधिकार बिल्कुल नहीं है सभी धर्मों का हमें सम्मान करना चाहिए और हमारे नेतार विंद केजरिवाल जी का तो मानना है, उनका नारा है इनसान का इनसान से हो भाईचारा यही पैगाम, हमारा सभी धर्मों के बीच में समन्मवे होना चाहिए, प्रेम होना चाहिए, भाईचारा होना चाहिए ये आमादमी पार्टी का मानना है हम किसी की धर्म के खिलाफ ना बोलते हैं ना उसको लेके कोई राजनीती करते हैं लेकिन मैं बहुत सपस्त तोर पे कहना चाहता हूँ कि हिंदू धर्म का और सनातन धर्म का इस धर्ती पर सबसे ज़्यादा नुकसान अगर किसी ने किया है तो उस पार्टी का नाम है भारती जनता पार्टी और उस नेता का नाम है नरेंद्र मोदी मैं कैसे कह रहा हूँ दो मिनट में आपको बताना चाहता हूँ ये वो लोग हैं जो प्रभुसरी राम के मंदिर में चंदाचोरी का काम करते हैं मैंने उसका प्रमार दिया था दो करोन की जमीन смढ़े एक फारा करोन रुपए में इन लोगोरों ने खरीदने का काम किया मात्र पांच मिनट के अंदर सारह सोला करोन रुपए के भरस्ताचार का प्रमान है भाजपाईयों के खिलाब प्रभुश्री राम के मंदिर की निर्मान में दूसरा इनका एक मुख्यमंत्री थे दिनेश शल्मा जी उन्होंने का सीता मैया योगी आदितनाज जीन के नेता है उन्होंने तो भगवान की जाती खोज ली कह लगे बजरंग बली जी दलित थे आदिवासी थे बताइए कहा नहीं कहा हुआ शिवराज सिंग जी मुख्यमंत्री है मद्ध्र प्रदेश के उन्होंने क्या का नरेंद्र मोदी जी भगवान श्री राम है और अमिश्च शाहजी बजरंग बली है आप हमारे देवताओं की तुलना नरेंद्र मोदी और अमिश्च से कर रहें यह धर्म का अपमान नहीं है इसी संसद के अंदर एक संसद महवदय ने क्या कहा था विस्की में क्या बस है और जिन में क्या बस है और ठर् इतियास पता है आपका भाजपा को मैं बताता हूं आपको मुख्य मंत्री बनाया इन्होंने मायवती जी को रिकार्ड तलासी है गजाके मुख्य मंत्री बनाया भारती जंता पार्टी के 176 विधायक थे और मायवती जी के 60-65 विधायक थे पहली सरकार वनी थी पहली सरकार और उसमें किसका मेला लगवाय था मायाती जी ने पेडियार का मेला लग बाएगा पेडियार कौन थे राम और समर्थर थे बताइए बीजेपी के एक बिनेताने मंत्री ने इस्तीफा दिया हो और इसी डियमके के साथ दो दो बार सरकार बना चुके हैं बताइए आप तो इसलिए हमको भाजपाईयों से नहीं सिखना है हिंदु धर्म और सनातन धर्म हम जानते हैं सनातन धर्म और हिंदु धर्म को कैसे निभाना है क्या उसकी परंपरा है क्या उसका संदेश है हिंदु धर्म का संदेश है वसुदेव कुटुम्वकं पूरा विश्व हमारा प प्राईयों में दुर्भाव ना हो यह इनका संदेश है तो इसलिए हिंदु धर्म का कौन नुक्सान कर रहा है यह बीजेपी के नेताओं को बिलकुल नहीं बोलना चाहिए उनका तच्चा चित्था हमारे पास रखा हुआ है भाजपाईयों का हिंदु धर्म से सनातन धर्म से कोई लेना देना नहीं है और बाकी हिंदु धर्म को लेके किसी भी नेता चाहिए वो उदैनिधी मारान हो किसी पार्टी का कोई नेता हो हिंदु धर्म और सनातन धर्म पे कोई टिकपड़ी करने का अधिकार किसी को नहीं है कि अजय को अजय को बाइब है